आप जानते हैं howrah bridge को रात के 12 बजे और दिन के 12 बजे आखिर क्यों बंद कर दिया जाता है और बंद करने के पीछे क्या वजह है और पूरे स्टील से बने इस ब्रिज की लंबाई आखिर कैसे अपने आप घटती और बढ़ती रहती है? kolkata के howrah bridge में आखिर एक भी पिल्लर क्यों नहीं लगाया गया है? बता दे, kolkata में स्थित हुगली नदी पर बना howrah bridge अपने अंदर कई सारे रहस्य छिपाए बैठा है। चलिए जानते हैं सभी सवालों के जवाब। पश्चिम बंगाल की राजधानी kolkata अपनी संस्कृति और मिठाइयों की वजह से पूरे देश में काफी मशहूर है। एक समय पर यह अंग्रेजों का पसंदीदा शहर हुआ करता था। बता दें कि 18वीं सदी के मध्य काल में जब अंग्रेज भारत के कई भाग पर कब्जा कर चुके थे, उस समय अंग्रेजों पूरे भारत भर में अपनी मजबूत पकड़ बनाने के लिए रेलवे लाइन को बिछा रहे थे। तब बंगाल के हावड़ा में साल अठारह में हावड़ा रेलवे स्टेशन बनाया गया था। तब kolkata में हुगली नदी पर एक ब्रिज की जरूरत थी, जिसलिए साल अठारह में अंग्रेजी हुकूमत ने howrah bridge एक्ट पास किया और इस पुल की जिम्मेदारी सर ब्रैडफोर्ड लेस्ली को सौंप दी गई थी। तब उन्होंने 22 लाख की लागत में पीपे का एक पुल बना दिया और धीरे धीरे पुल पर लोगों की आवाजाही भी बढ़ने लगी थी, क्योंकि howrah bridge के पास ही हावड़ा रेलवे स्टेशन भी था। इस पुल की वजह से हुगली नदी में आते जहाजों को काफी दिक्कत का सामना करना पड़ता था, जिस वजह से अंग्रेजों ने साल 1926 में न्यू howrah bridge एक्ट पास किया, जिसमें बिना किसी पिलर वाला पुल बनाने का निर्णय लिया। साल 1936 में एक बिना पिलर वाला ब्रिज बनाने का काम शुरू किया गया, जो साल साल 1940 में पूरा हो गया। उस समय पर यह ब्रिज दुनिया का सबसे लंबा ब्रिज था, जिसे howrah bridge के नाम से जाना जाता है। तब से यह ब्रिज आज भी kolkata की आन बान और शान है। इस ब्रिज की खास बात यह थी कि इसमें ना ही कोई पिलर है और ना ही इसे बनाने में किसी नट बोल्ट का इस्तेमाल किया गया था। ब्रिज को बनाने में स्टील की प्लेटों को जोड़ने में किसी नट बोल्ट का इस्तेमाल करने के बजाय धातु से बनी कीलों का इस्तेमाल किया गया है। बता दें कि howrah bridge नदी के दोनों किनारों पर बने 280 फीट ऊंचे दो पिलर पर टिका हुआ है। बता दें कि इस ऐतिहासिक पुल को बनाने में छब्बीस हजार टन स्टील का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें से करीबन तेईस हजार टन स्टील टाटा कंपनी ने सप्लाई की थी। तब यह दुनिया का तीसरा सबसे लंबा कैंटिलीवर पुल था। अंग्रेजों ने यह ब्रिज इस तरह से बनाया था कि उसके नीचे से नाव और बड़े जहाज आसानी से गुजर सके, जिसलिए ब्रिज के नीचे पानी में कोई भी पिलर नहीं है। ये ब्रिज जब बनकर तैयार हुआ तब द्वितीय विश्व युद्ध की वजह से काफी अशांति का माहौल था, जिस वजह से ब्रिज का कोई उद्घाटन नहीं हुआ था। बता दें कि 20 दिसंबर 1942 को जापान की सेना ने कलकत्ता शहर पर बमबारी शुरू की थी, तो एक बम howrah bridge के काफी नजदीक गिरा था। खास बात यह है कि बम की वजह से पुल को किसी भी तरह का नुकसान नहीं हुआ था, जिस वजह से साल 1943 में ब्रिज को आम लोगों ने ही खोल दिया था। कलकत्ता की हुगली नदी पर बने howrah bridge की लंबाई करीबन 705 मीटर और चौड़ाई 21.6 मीटर है। बता दें कि 14 जून 1965।
को गुरु रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर इस पुल का नाम rabindra setu कर दिया गया था, लेकिन आज भी लोग इस ब्रिज को howrah bridge के नाम से जानते हैं। बता दें कि आज इस ब्रिज पर दररोज डेढ़ लाख वाहन और पांच लाख पैदल यात्री सफर करते हैं। बता दें कि बारह बजे ब्रिज को बंद करके के पीछे कई कहानियां हैं। लोगों का कहना है कि ये पुल बारह बजे गिर जाएगा और कलकत्ता के लोग आज भी ये बात मानते हैं, जिस वजह से दिन के बारह और रात के बारह बजे ब्रिज को बंद कर दिया जाता है और चार मिनट गुजर जाने के बाद ब्रिज को फिर से खोल दिया जाता है। हालांकि इस बात का कोई पुख्ता सबूत नहीं है कि howrah bridge ठीक बारह बजे ही गिरेगा। बताया जाता कि भीषण गर्मी के समय तेज धूप की वजह ब्रिज की लंबाई करीबन तीन मीटर तक बढ़ जाती है, क्योंकि तापमान में बढ़ने से स्टील पिघलकर फैल जाती है।